नमस्कार स्टूडेंट्स, मैथमेटिक्स पढ़ते हैं। अगर नए पैटर्न को हम नहीं सीखते हैं, नंबर्स के जादू को नहीं सीखते हैं, किस प्रकार कोई नंबर अपने प्रीसीडिंग से आगे बढ़ रहा है, कोई भी नंबर अपने पिछले वाले नंबर से किसी भी सीरीज में किस तरह से आगे बढ़ रहा है, अगर हम ये नहीं सीख रहे हैं तो नंबर्स का खेल ही नहीं हुआ। एक ऐसा चैप्टर जहाँ पर कि नंबर के जादुई खेल को हम लोग सीखते हैं, उसका नाम होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। चलते हैं आज अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पर। सबसे पहले हम लोग ये बात करेंगे, ये प्रोग्रेशन कितने प्रकार का है। प्रोग्रेशन हम लोग इसको तीन भाग में रखते हैं। एक आ जाता है A P, A P means arithmetic progression, जो कि हम लोगों को पढ़ना है। दूसरा आ जाता है H P, H P harmonic progression, जो कि हम लोगों को नहीं पढ़ना है। और तीसरा आ जाता है जीपी, इसको हम लोग बोलते हैं ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, ये हमको पढ़ना है। हम लोगों को पढ़ना है A P और जीपी, ये दो टॉपिक पढ़ना है। एचपी आप लोग अगले क्लास में पढ़ेंगे, जब आगे जाएंगे 11 में तो आप एचपी भी पढ़ेंगे। तो चलते हैं हम लोग अर्थमेटिक प्रोग्रेशन क्या होता है इस पर। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन जानने के लिए सबसे पहले हम आपसे एक बात पूछते हैं, एक क्वेश्चन पूछते हैं, उसका पहले जवाब दीजिए। रमेश नाम का एक लड़का है, किसी कंपनी में वो ज्वाइन किया, उसकी सैलरी रुपीज फाइव थाउजेंड है, five thousand per month, per month. लेकिन उसके ज्वाइनिंग में कॉन्ट्रैक्ट में एक कंडीशन था, वो कंडीशन ये था कि हर मंथ आपके सैलरी में इंक्रीमेंट किया जाएगा और वो इंक्रीमेंट है रुपीज फाइव हंड्रेड। एक मंथ काम किए, अगला मंथ से आपको पाँच सौ रुपया बढ़ गया, फिर अगला मंथ फिर पाँच सौ बढ़ गया, फिर अगला मंथ फिर पाँच सौ रुपया बढ़ गया। इस प्रकार से अगर ये पूछा जाए कि रमेश ज्वाइन किया है दिसंबर, दिसंबर एक टू थाउजेंड ट्वेंटी और हमको बतलाना है उसका सैलरी क्या होगा मार्च 2021 में। मार्च 2021 में उसको कितना सैलरी मिलेगा ये आपको बताना है। तो आप बता देंगे, कैसे बता देंगे? तो आप उंगली पे जोड़ेंगे, दिसंबर महीना में वो ज्वाइन किया तो दिसंबर महीना में, दिसंबर के एंड में उसको मिल जाएगा रुपीज़ फाइव थाउजेंड। जनवरी के एंड में, दिसंबर ख़त्म हो गया, जनवरी भी ख़त्म हो जाएगा, तो जनवरी जब ख़त्म हो जाएगा तो उसको मिल जाएगा five hundred, five thousand plus five hundred, यानी कि उसको तब आ जाएगा पचपन सौ रुपया। इस तरह से अप्रैल में क्या आएगा, जुलाई में क्या आ जाएगा, सितंबर में क्या आ जाएगा और नवंबर में क्या आ जाएगा, आप उंगली पे पाँच सौ रुपया पाँच सौ रुपया ऐड करते हुए आप उसको फाइंड कर ही लेंगे। लेकिन ये तो प्रोसेस नहीं हुआ, ये तरीका नहीं हुआ। ये तो मान लीजिए कि एक साल भी नहीं है दिसंबर, और ये पाँच महीना, चार महीना, पाँच महीना का आपको निकालना है तो आप उंगली पे जोड़ के निकाल लेंगे। लेकिन क्वेश्चंस कुछ ऐसा भी तो हो सकता है कि आपको एक सौ टर्म के बाद का वैल्यू आपको फाइंड करना हो, फाइव हंड्रेड टर्म के बाद का वैल्यू आपको फाइंड करना हो, तो उस केस में आप अगर उंगली पे उसको ऐड करते रहते हैं तो घंटी पार। तो कैसे क्या करेंगे? तो यही अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। हम इसको पढ़ते हैं और कितना ही आसान ये हमको बना देता है। किसी भी टर्म को फाइंड करने के लिए हम किसी फॉर्मूला का, किसी सूत्र का इस्तेमाल करते हैं तो हम लोग वहाँ तक आसानी से पहुँच जाते हैं। ठीक है, चलिए इसके आगे की क्रिया को देखते हैं। ये कुछ नंबर्स का ग्रुप है। ग्रुप नंबर वन इसको देखिए, four eight twelve sixteen eighteen twenty three. इसका first member four, second eight twelve sixteen और इसी प्रकार से है। तो आपको फाइंड करना है one two three four five six seventh, seventh member इसका क्या होगा, कैसे फाइंड करेंगे और क्या ये पॉसिबल है, हम उसको फाइंड कर सकते हैं, इस पर बाद में बात करेंगे। Five seven nine eleven thirteen fifteen, फिर हमको निकालना है इसके सेवन्थ मेंबर को, पॉसिबल है या नहीं ये आप डिसाइड कीजिए।
One four nine sixteen twenty five thirty six, seventh member इसका क्या होगा उसको फाइंड करना है। फिर sixteen fourteen twelve ten eight six and then seventh member क्या होगा इसको फाइंड करना है। यहाँ पर देखिए फोर में फोर ऐड करने पर एट, फिर एट में फोर ऐड कर देते हैं ट्वेल्व। इसी तरह से फोर फोर ऐड होते होते यहाँ तक तो ये सही क्रम है इसका, लेकिन इसके बाद फिर हम देखते हैं कि इसमें टू ही ऐड किया गया। उसके बाद नेक्स्ट टर्म जो है इसमें फाइव ऐड किया गया। तो कैसे कर सकते हैं कि ये जो मेंबर है इसका, ये जो ब्लैंक है, इसमें हम कितना ट्वेंटी थ्री में ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो आ जाएगा। तो फिक्स नहीं है, हमको ये पढ़ना नहीं है। Five to seven, seven to nine, nine to eleven, eleven to thirteen, thirteen to fifteen and fifteen plus two seventeen. यहाँ पर हम लोग सेवनटीन लिख सकते हैं, बिल्कुल सेवनटीन होगा। वन फोर नाइन सिक्सटीन, अब ये भी हम लिख सकते हैं, ये डेफिनेटली फोर्टी नाइन होगा क्योंकि हम देख रहे हैं कि ये नेचुरल नंबर का स्क्वायर है। वन का स्क्वायर वन, टू का फोर, थ्री का नाइन, फोर का सिक्सटीन, फाइव का ट्वेंटी फाइव, सिक्स का thirty six and then the number will come square of seven, that is forty nine. अब यहाँ पर सिक्सटीन में कितना ऐड कर दिया गया जो कि फोर्टीन हो गया, तो सिक्सटीन में अगर हम माइनस टू ऐड कर देते हैं तो फोर्टीन आ जाता है। फोर्टीन में माइनस टू ऐड करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व में माइनस टू ऐड करेंगे तो टेन, और इसी तरह से हमको सेवेंथ मेंबर अगर फाइंड करना है तो सिक्स में हम माइनस टू ऐड करते हैं। सिक्स प्लस माइनस टू इसमें जब ऐड करेंगे तो six minus two is equal to four, यहाँ पर निश्चित रूप से फोर ही होगा। अब इसमें डिसाइड करते हैं कि इसमें अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में किसको रखा जाएगा। तो एक ऐसा नंबर का ग्रुप जिसमें कि कोई भी, कोई भी मेंबर पिछला मेंबर में किसी भी नंबर को ऐड या सब्ट्रैक्ट करने से प्राप्त होता हो तो हम उसको अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में बोलेंगे। मल्टीप्लाई करने पर नहीं, डिवाइड करने पर नहीं, अगर आप ऐड करते हैं या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में होगा। उस तरह से हम इसको अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में नहीं रखेंगे। यहाँ पर ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में रखा जाएगा क्योंकि इसके किसी भी मेंबर में अगर आप टू ऐड कर देते हैं तो इसका नेक्स्ट मेंबर आपको पता चल जाता है। उसके बाद यहाँ पर ये स्क्वायर है, ये एक रूल से आगे बढ़ा है, इसमें कोई शक नहीं है। रूल क्या है? स्क्वायर ऑफ नेचुरल नंबर्स। लेकिन हमने बताया आपको कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में किसी भी मेंबर में हम सिर्फ ऐड कर सकते हैं या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में हम इसको भी नहीं रखेंगे। ये तो आ जाएगा क्योंकि हम देख रहे हैं कि इसमें माइनस टू को ऐड किया जाए तो कोई भी आ, टर्म हमको पता चल जाएगा। अगर उसके पीछे वाले टर्म में माइनस टू ऐड कर देंगे तो हमको नेक्स्ट टर्म पता चल जाएगा। अगर इसके नेक्स्ट टर्म को पता करना होगा तो हम लोग फोर में ऐड कर देंगे माइनस टू, यानी कि four minus two is equal to two. यहाँ पर इसका जो नेक्स्ट टर्म होगा, एट्थ टर्म, ये टू होगा। अगर आपसे पूछे कि नाइन्थ टर्म क्या होगा तो नाइन्थ टर्म इसका, इसमें फिर से हम माइनस टू को ऐड करेंगे तो वो डेफिनेटली जीरो आएगा। यही है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। Arithmetic Progression में याद रखें कि ये नंबर्स का एक ग्रुप है जिसमें कोई भी particular number, any particular number can be obtained by adding और subtracting any number in the previous number of the given number. Sixth number हमको फाइंड करना है तो फिफ्थ में आप किसी पार्टिकुलर नंबर को ऐड कीजिए तो वो सिक्स मिल जाएगा। और ये जो पार्टिकुलर नंबर है जो कि हम लोग ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं उसको कॉमन डिफरेंस बोला जाता है। जैसे यहाँ पर ये माइनस टू इसका कॉमन डिफरेंस है। ये टर्म, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म चूँकि फर्स्ट है इसलिए हम इसको फर्स्ट टर्म बोलते हैं। ये वाला टर्म दूसरे नंबर पे आ रहा है इसलिए हम इसको सेकंड टर्म बोलेंगे। इसी तरह से अगर आपको पूछे कि ये जो नंबर्स का ग्रुप है इसका वन हंड्रेड फिफ्थ मेंबर क्या होगा, तो अब, अब आप आसानी से बता सकते हैं। हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे। इस पर एक फार्मूला है, उस फार्मूला को कहाँ से लाया गया, कैसे लाया गया, इस पर हम लोग बाद में बात करेंगे। आज आप सिर्फ अर्थमेटिक प्रोग्रेशन को, उसका Introduction सीखिए, आगे की कार्रवाई बाद में करेंगे। ठीक, आज इतना सा ही। जय हिंद, जय भारत।